तो अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी बिंदु का एक्स एक्स अक्ष से लांबिक दूरी तीन इकाई है। लांबिक दूरी कितनी है? तीन इकाई है। एक्स अक्ष से लांबिक दूरी, यानी कि एक्स अक्ष से लांबिक दूरी का मतलब यह है कि जैसे ये एक्स अक्ष से कुछ दूरी यहाँ पे, यानी कि ये लांबिक दूरी कितनी है? तीन इकाई है यहाँ से। और उस बिंदु का एक्स अक्ष के नीचे और उस बिंदु को की कोटि वाई नियामक है, ठीक है। क्या कह रहा है कि वह बिंदु एक्स अक्ष से नीचे है, तो एक्स अक्ष से नीचे यानी ऊपर नहीं जाएगा, ये नीचे की तरफ़ इधर होगा, इधर होगा या इधर कहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो वो क्या होगा, तीन इकाई लंबी दूरी है और वो क्या है, एक्स अक्ष के नीचे है, तो उस बिंदु की कोटि का वाई नियामक है, तो उस बिंदु की कोटि का वाई नियामक क्या हो जाएगा, तो नीचे की तरफ़ हो रहा है यानी माइनस में हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक। अगला।